हेलो माय यूट्यूब फैमिली तो कैसे हैं आप लोग? तो आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए हम लोग आज बनाते हैं ये न्यू रेसिपी जिसका नाम है आलू दो प्याजा। तो इसके लिए मैंने यहाँ लिया है लहसुन, जिससे मैंने लहसुन अदरक को चॉप कर लिया है और मैंने लिया है आलू जो कि बॉयल आलू है और प्याज का है और टमाटर है। सबको हमें मोटा मोटा काटना है। प्याज टमाटर हम लेंगे आलू से कम और प्याज हम लेंगे आलू से डबल। तो चलिए हम लोग जैसे एक आलू लेंगे तो दो प्याज लेना है और आधा टमाटर लगभग। तो उसी हिसाब से हम लोग बना लेते हैं सब्ज़ी। तो यहाँ मैंने तेल को गरम किया है, उसे मैंने जीरा डाला है, तेज़पत्ता डाला है, उसके बाद लहसुन डाल के लहसुन को पका लेंगे हम लोग। तो जब तक इसका कच्चापन नहीं निकल जाए तब तक हम लोग इसे पका लेते हैं। तो देखिए हमारा लहसुन भुन चुका है। अब इसमें हम लोग डालेंगे प्याज, जो कि मैंने देखिए मोटी मोटी काट के रखी है। चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह काटनी है। एक प्याज के चार टुकड़े करने हैं, बड़ी प्याज लेनी है। तो ये सारी प्याज इसमें डाल के इसे हम लोग ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो जब तक ये भून जाती है, देखिए हल्की हल्की खुल गई है प्याज, तो इसी तरह भूनना है। तो देखिए हमारी प्याज हो चुकी है भून के रेडी। तो इसमें हम अब डाल देंगे उबले हुए आलू, जो कि मैंने कटिंग करके रखे हुए हैं। तो इसे हम भून लेते हैं। तो चलिए आलू भी हम हल्के हल्के रेड होने तक भून लेंगे, तो प्याज भी हल्की और पक जाएगी। तो इसी तरह बनाइए आप लोग आलू दो प्याजा, बहुत ही टेस्टी लगेगी, बच्चों को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो देखिए ये प्याज और आलू भून चुके हैं। तो इसमें अब हम डालेंगे मसाले। तो चलिए मसाले में हम सबसे पहले डालेंगे नमक। तो नमक इसमें अच्छे से दीजिए, एक चम्मच भर के मैं नमक डाल रही हूँ, थोड़ा और डाल दूँगी नमक इसमें मैं। अब इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर, ये मैं इसमें डेढ़ चम्मच के लगभग धनिया पाउडर डाल रही हूँ। तो अब इसमें हम डालेंगे हल्दी, ये मैंने एक बड़ी चम्मच भर के डाल दी है। अब इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसे इसमें हम डालेंगे गरम मसाला, जो कि घर पे ही बना हुआ है हमारा गरम मसाला। अब एक चम्मच पूरा भर के इसमें हम डाल देंगे, थोड़ा और ऐड किया है मैंने। अब इसे हम हल्के हाथ से एकदम मिक्स कर लेंगे, क्योंकि ज़्यादा तेज़ से मिक्स करेंगे तो आलू सारे चूर हो जाएंगे। तो इसे हल्के हल्के हाथों से ही आप लोग को मिलाना है। तो मैं वीडियो थोड़ा फास्ट कर रखी हूँ, इसलिए आप लोग को जल्दी जल्दी लगेगा देखने में। तो इस तरह से हम लोग इसे भून लेंगे। मसाला भून के हो चुका है हमारा रेडी। तो अब इसमें हम डालेंगे टमाटर। बीच में पहले हम लोग गड्ढा कर लेंगे, उसे मैंने टमाटर और हरी मिर्च डाल दी है। अब चारों बगल से आलू से हम कवर कर देंगे इस टमाटर को और इसे झाँप के इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए ये पकता है, जब तक इसे हम लोग झाँप देते हैं तब तक आप लोग मेरे चैनल को लाइक करें, subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा share करें। subscribe करने से आप लोगों को वीडियो मेरी सबसे पहले मिलेगी। तो देखिए मेरा टमाटर हो चुका है, हल्का हल्का पक चुका है। ज़्यादा नहीं पकाना है टमाटर को, बस हल्का सा और पकाना है। ये ज़्यादा ही खड़े टमाटर है तो हल्का सा और पका लेते हैं हम लोग टमाटर को। तो देखिए मैं इसे फिर से कवर कर दी हूँ। तो ये देखिए स्किप कर दिया मैंने थोड़ा। तो ये टमाटर हमारे हो चुके पक के रेडी। तो अब इसमें हम लोग डालेंगे मलाई। तो अब आप मलाई की जगह फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ मलाई डाल रही हूँ, घर की फेटी हुई मलाई। तो इसमें मैं सारी मलाई डाल दूँगी। ये मैंने एक कप के बराबर पूरी मलाई डाल दी है।
तो इसे अब हम कर लेंगे हल्के हल्के हाथों से मिक्स। इसे हल थोड़ी देर ही पकाना है, अब ज़्यादा देर नहीं पकाना है। हमारी सब्ज़ी बन के हो गई है रेडी। तो इसी तरह आप लोग ये रेसिपी बनाइए और टेस्ट करके मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएँ कि आप लोग को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी है। झटपट बन के तैयार होने वाली रेसिपी है। तो ज़रूर से मेरा चैनल subscribe करें जिससे मेरी वीडियो आप तक पहुँचे। Thank you for watching my video.